ही आगरा जहां पर परम पूज्य बाबा साहब ने रोते हुए बिल्कुल स्पष्ट कहा था कि मुझे मेरे पढ़े लिखे समाज ने धोखा दिया है, लेकिन आज कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि जो पढ़ा लिखा समाज है, जो बुद्धिजीवी वर्ग है, वो आज बहुत बड़े स्तर पर परम पूज्य बाबा साहब की जो संकल्पना थी, जो सपना था, उसको साकार करने के लिए रात दिन जुटे हुए हैं और लगातार प्रयासरत हैं। तो नमस्कार, आप देख रहे हैं NB NEWS 24x7 नीलम बौद्ध के साथ। साथ ही आप जिस तरह से देख रहे होंगे यहाँ पर झील है और जो ये झील है ये कहीं और का नज़ारा नहीं बल्कि ये नज़ारा है नेपाल के लुंबिनी वन का। जी हाँ, आप यहाँ का खूबसूरत नज़ारा देख सकते हैं। चारों तरफ जहाँ जहाँ तक आपकी दृष्टि जाएगी वहाँ वहाँ आपको पंचशील, चाहे मैं बोट की बात करूँ या पेड़ों की बात करूँ या जो भी यहाँ पर स्टैंडिंग स्टैंड है उनकी बात करूँ या किसी भी चीज़ की बात करूं, आपको पंचशील के झंडे हर तरफ दिखाई दे जाएंगे। ये वही पंचशील है जिसको साथियों महाकारुणिक तथागत बुद्ध ने इस विश्व के लोगों को देकर मानव कल्याण के लिए बहुत बड़े स्तर पर काम किया। और यहाँ का जो अद्भुत नज़ारा है, सैकड़ों की संख्या में लोग भारत से घूमने के लिए आए हैं। कुछ लोगों से जुड़ने का प्रयास करेंगे, जानना चाहेंगे। सर, आपका नाम क्या है?
सुदाम प्रसाद चौधरी, एमपी कटनी जिला।
कहाँ से आए हैं? हाँ सर, जानना चाहूँगी यहाँ पर आने का उद्देश्य क्या है?
हो गए यहाँ पर मैडम ये धम्म दीक्षा गौतम बुद्ध के संबंध में जब जानकारी हुई उसी संबंधित जानकारी या घूमने के उद्देश्य से उनके विषय में ये सब जानकारी के लिए आए थोड़ा सा।
जी। तो देखिए, कहीं ना कहीं आज लोगों में एक जिज्ञासा है, एक उत्साह है कि जिस धरोहर को या जिस संस्कृति को या जिस धर्म को जानकर आज पूरा भारत विश्व गुरु के रूप में गौरवान्वित हुआ, उस धर्म के बारे में, उस महाकारुणिक तथागत बुद्ध के बारे में जानने के लिए आज नेपाल की धरती लुंबिनी पर आए हैं। और यहाँ पर लोगों का आप नज़ारा देख सकते हैं। कोई सेल्फी में व्यस्त है, कोई बोटिंग में व्यस्त है, कोई अपनी बातचीत करने में व्यस्त है। आपका नाम क्या है?
प्रभा वाघमारे।
कहाँ से आए हैं?
हम पूना से।
पूना से आए हैं। तो यहाँ पर आने का उद्देश्य क्या है?
क्या देखने के लिए।
देखने के लिए आए, तो कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है।
क्या क्या चीज़ें देखी अभी तक?
गौतम बुद्ध का और क्या <laughs> मनोकामना देवी, पशुपतिनाथ, पोखरा,
तो सबसे अच्छा क्या लगा?
सबसे अच्छा रोपवे, मनोकामना देवी रोपवे।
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 हाँ, वहाँ पर तो जाने में बहुत थ्रिल अच्छा लग रहा था केबल कार में जाते हुए।
ऐसा क्या है वहाँ पर? मतलब प्रकृति को देखकर बहुत अच्छा लग रहा था।
बहुत ही अच्छा, बहुत अच्छा। वो स्वर्ग बोलते हैं ना, वही नीचे आया हुआ लग रहा है।
जी, आप भारत से आए हैं?
हाँ जी।
जानना चाहूँगी जिस तरह से महाकारुणिक तथागत बुद्ध जो कि सिद्धार्थ के रूप में यहाँ पर नेपाल लुंबिनी में उनका जन्म हुआ, आज भारत के लोग उनकी विचारधारा और उनके धर्म को कितना फॉलो करते हैं?
बहुत करते हैं, बहुत है, बहुत है, बहुत है फॉलो करने वाले।
बहुत करते हैं। आ, उनके धर्म की कुछ बातें बताएं हमें।
जी, वो ऐसे तो मुझे पता नहीं है ज़्यादा। <laughs> तो नहीं बता सकती मैं।
आप बौद्ध हैं या हिंदू हैं?
मैं हिंदू हूँ।
अच्छा, हिंदू है, घूमने के लिए आए हैं।
घूमने के लिए आए।
तो देखिए, हिंदू लोग भी कहीं ना कहीं बुद्ध की आइडियोलॉजी से वास्ता रखते हैं। अभी बताने में इतना समर्थ नहीं है। जी, आपका नाम क्या सर?
गिरी।
कहाँ से हैं आप?
वो इंडिया से।
इंडिया से आए हैं। तो यहाँ पर आप घूमने आए हैं, खासकर क्या चीज़ें यहाँ की हैं जो आपको प्रभावित, जिन्होंने आपको प्रभावित किया?
इधर ही इधर ही कैसा है गौतम बुद्ध का जन्म स्थान है इधर देखने के लिए आया है।
जी।
और नेपाल में काठमांडू काठमांडू में जाके पशु पक्षीनाथ का मंदिर वो देखा। और मनोकामना देवी का मंदिर एक पहाड़ी में तो रोपवे से जाना पड़ता है उधर वो भी बहुत अच्छा है। और पोखरा भी वो देखने को बहुत सुंदर पहाड़ी वहाड़ी सब अच्छा है उधर।
जी, उनकी जो बुद्ध हैं भारत के लोगों के लिए उनका क्या महत्व है?
वो बहुत अच्छा बोला अभी तो इसका तो मालूम नहीं मैं तो हिंदू है लेकिन वो अच्छा है
मतलब मानने वाले बहुत है।
नहीं, फिर भी अगर हम इतिहास को उठाकर देखें, क्योंकि इतिहास के जितने भी देश, अगर मैं नेपाल की बात करूं, नेपाल
मानने वाले बहुत
उनके शांति के जो विचार है हाँ।
मात्र इकलौता एक ऐसा देश है जो आज तक किसी भी देश का गुलाम नहीं रहा, और उसका कारण है कि यहाँ पर सिद्धार्थ ने जन्म लिया था। तो यही मैं आपसे जानना चाह रही हूँ, क्योंकि जो महाकारुणिक तथागत बुद्ध है वो भारत में जन्मे, भारत में पनपे, और जो उनकी विचारधारा है वो भारत में ही फैली, और खासकर हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री भी जी भी जब विदेश में जाते तो कहते हैं कि मैं बुद्ध की धरती भारत से आता हूँ। तो इसलिए मैंने पूछा कि भारत के लोग बुद्ध की विचारधारा में कितना विश्वास रखते हैं।
बहुत
बहुत बहुत ही विश्वास रखते हैं।
जी
और बुद्ध जो है
वो वो मानने वाले बहुत है।
वो मानने वाले बहुत है।
शांति प्रिय शांति प्रिय है और उनका जो जो मैसेज दिया है उन्होंने कि सबको लेके सबको मिलके चलना, शांत शांति से रहना, सब जो प्राणी पशु पक्षी मानव एक साथ शांति से रहे और किसी को दिक्कत नहीं आए, किसी को तकलीफ ना हो, शांति से रहे, यही बौद्ध का जो जीवन का जो चरित्र है।
शांति प्रिय
और उन्होंने जो शिक्षा दी है अपने भारत के लिए और पूरे इस विश्व के लिए, तो वही अच्छा है और यही मानना है।
सर, जानना चाहूंगी, कोई भी व्यक्ति हो, महान पुरुष हो या कोई वीर हो या सूरवीर हो, उसके विचार जितने महत्वपूर्ण होते हैं, उसको जानना या उसके विचारों को मानना, दोनों में कितना बड़ा फर्क है?
उनको विचारों को जानना और उन्होंने जो फॉलो भी करना चाहिए, जो उन्होंने जो विचार दिए हैं उसी के साथ चलना चाहिए, उसी आधार पर चलना चाहिए।
जान बोलना फॉलो भी करना चाहिए। आधार पर।
जी, तो देखिए, उसी आधार पर चलना चाहिए। लेकिन हम देख रहे हैं कि जिस तरह से भारत में जो अभी एक तनाव की स्थिति पैदा है, क्योंकि लगातार सरकारें भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करने पर तुली हुई है, लेकिन कहीं ना कहीं जो पूरा विश्व है वो भारत को बुद्ध के कारण जानता है। तो कहीं ना कहीं हम दोहरा चरित्र यहाँ पर सरकारों का भी देखते हैं, लोगों का भी देखते हैं। एक तरफ बुद्ध की बड़ी बड़ी बातें तो करते हैं, लेकिन जब उनकी विचारधारा, उनकी आइडियोलॉजी या उनके सिद्धांतों को फॉलो करने की बात आती है, उससे कहीं ना कहीं कोसों दूर नजर आते हैं। मैडम, आपका नाम क्या है?
वर्षा गिरी।
इंडिया से ही आए हैं?
हाँ पूना से।
आ, तो वही सवाल रहेगा कि बुद्ध की विचारधारा से कितना वास्ता रखते हैं?
बहुत सारा।
बहुत सारा। कैसे?
जैसे हमारे बाजू में रहते तो हम जाते आते उनके साथ हाँ।
जी चलिए ठीक है। देखिए यहाँ पर एक दार्शनिक स्थल है, उसके लिए भी लोग जुटे हैं और भारत से आए हैं। ये बड़े ही गर्व की बात है क्योंकि कहीं ना कहीं आज भारत के लोग जिज्ञासु हैं, भले मतलब प्रकृति का नज़ारा लेने आते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जब लुंबिनी नेपाल में आते हैं तो उन्हें बुद्ध की उस विचारधारा से जुड़ने का भी एक मौका मिलता है, जिस बुद्ध के कारण आज पूरा भारत देश विश्व में विश्व गुरु के रूप में प्रचारित और प्रसारित हुआ। और इंतजार रहेगा आखिर वो मौका कब आएगा जब दोबारा से सम्राट अशोक के शासनकाल जैसा भारत हमें देखने को। साथियों आज का दिन जी हाँ इतिहास के सुनहरे पन्नों में दर्ज हो चुका है 14 अक्टूबर सन 1956। ये वही दिन है जब परम पूज्य बाबा साहब ने एक ऐसी व्यवस्था को लात मारकर एक ऐसी शरण में गए जहां पर कि करुणा मैत्री भाईचारे की बात हो ही नहीं होती, बल्कि उसको अपने जीवन में मनोसात करके मानव कल्याण के लिए बड़े स्तर पर काम किया जाता है। जी हाँ साथियों, सन 1956 में परम पूज्य बाबा साहब ने नागपुर की धरती पर लाखों अनुयायियों के साथ में हिंदू धर्म को छोड़कर बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी और उस दीक्षा में परम पूज्य बाबा साहब ने जिस तरह से 22 प्रतिज्ञाओं के साथ में शुद्ध रूप से बौद्ध धर्म को ग्रहण करने का काम किया था, उसी कड़ी में राष्ट्रीय बौद्ध महासभा भी बड़े स्तर पर काम कर रही है। और एक खास बात है कि आज राष्ट्रीय बौद्ध महासभा का स्थापना दिवस भी है और इसके पीछे बहुत बड़ा कारण है क्योंकि उनका मानना है कि जिस तरह से परम पूज्य बाबा साहब ने भारत देश के दलित पिछड़े शोषित लोगों को इस व्यवस्था से बाहर निकालकर एक ऐसी दिशा दी जहां पर कि मनुष्य का मनुष्य के द्वारा बहुत बड़े स्तर पर कल्याण हो सकता है, इसीलिए उन्होंने आज ही के दिन राष्ट्रीय बौद्ध महासभा की स्थापना की थी। यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं, जुड़ने का प्रयास करेंगे। सर नाम क्या है?
राकेश बौद्ध।
कहाँ से हैं सर?
आगरा से मैम।
आ, जानना चाहूंगी जिस तरह से आगरा की धरती भी बाबा साहब के लिए जानी जाती है और बाबा साहब ने खासकर वहाँ पर रोते हुए कहा था कि मेरे पढ़े लिखे समाज ने मुझे धोखा दिया है, तो जानना चाहूंगी आज जो पढ़ा लिखा समाज है आखिर बाबा साहब की दिशा में कितने बड़े स्तर पर काम कर रहा है?
मैडम आज की डेट में काफ़ी समाज काम कर रहा है और बहुत जल्दी बहुत तेज़ी से परिवर्तन हो रहा है। बुद्ध धर्म की ओर लोग बहुत ज़ोर से प्रभावित हैं, बहुत ज़्यादा संख्या प्रभावित हैं और आए दिन कहीं न कहीं कहीं न कहीं धम्म देशनाएँ और धम्म दीक्षाएँ रेगुलर चल रही हैं और ऐसा मानना है कि बहुत जल्दी भारत बुद्धमय होने की तरफ अग्रसर है।
तो देखिए यहाँ पर जिस तरह से लोग बाबा साहब ने, मैंने जिस तरह से बताया कि आगरा के लोग भी आए हैं और वही आगरा जहाँ पर परम पूज्य बाबा साहब ने रोते हुए बिल्कुल स्पष्ट कहा था कि मुझे मेरे पढ़े लिखे समाज ने धोखा दिया है, लेकिन आज कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि जो पढ़ा लिखा समाज है, जो बुद्धिजीवी वर्ग है, वो आज बहुत बड़े स्तर पर परम पूज्य बाबा साहब की जो संकल्पना थी, जो सपना था, उसको साकार करने के लिए रात दिन जुटे हुए हैं और लगातार प्रयासरत हैं। तो आइए कुछ और लोगों से जुड़ने का प्रयास करेंगे, जानना चाहेंगे। सर नाम क्या है?
अच्छा, मेरा नाम राजेंद्र कुमार भक्त है।
कहाँ से आए हैं?
उड़ीसा से है।
उड़ीसा से आए हैं। सर यहाँ पर आने का उद्देश्य क्या है?
आने का उद्देश्य है कि ये लुंबिनी है जो कि सिद्धार्थ गौतम बुद्ध का जन्म स्थान है, इसलिए वहाँ पे हमारा पाँच दिन का कैडर क्लास थे, तीन दिन हो चुके हैं। दो दिन पूरा प्रोग्राम जो बाबा जो लुंबिनी में जो हमारा बुद्ध विहार है उसमें थोड़ा दो किलोमीटर पैदल से चलते हैं और दोनों कोने में भारत का सभी लोग आते हैं।
जी।
तो पर सभी साथ में पूरा आज जो अगस्त अक्टूबर चौदह तारीख है उस दिन हमारा दीक्षा भूमि बोल जाता है जो, इसलिए हम लोग चलते हैं पैदल से और बढ़िया लगा है, खुश भी लगता है कि बुद्धन का जो जन्मभूमि है लुंबिनी, इसलिए हमको बहुत।
जी जी। जी सर, आपका नाम क्या है?
हाँ मैं engineer DP Goliya, Madhya Pradesh coordinator.
आ, सर जानना चाहूँगी जिस तरह से इस तरह के भव्य कार्यक्रम होते हैं तो समाज के लिए आखिर इस तरह के कार्यक्रम किस तरह से प्रेरणा देने का काम करते हैं?
राष्ट्रीय बौद्ध महासभा के माध्यम से इस प्रकार के कार्यक्रम पंद्रह सालों से विगत पूरे भारत में किए जा रहे हैं और ये अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम नेपाल का पंद्रहवां कार्यक्रम हमारा है। और इस कार्यक्रम को देने का संदेश ये कि पूरे विश्व को हम ये संदेश देना चाहते हैं तथा जहाँ जन्म लिए हैं, जहाँ जिस भूमि पर पैदा हुए हैं, यहाँ से लेकर के 400 मील तक वो पैदल चले हैं। हम लोग दो किलोमीटर पैदल चल के संदेश देना चाहते हैं। हमारा ये धम्म एकता है, धम्म क्रांति है, इसका नया आगाज हम करना चाहते हैं। यहाँ तथा बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर साहब का भी यहाँ मिशन जारी रहा है। यहाँ पे उन्होंने यहाँ पे संगति की है और हम लोग यहाँ राष्ट्रीय बौद्ध महासभा के माध्यम से पंद्रहवीं संगति करने के लिए यहाँ पर एकत्रित हुए हैं पूरे भारत से।
जी तो देखिए बिल्कुल स्पष्ट कर दिया। और यहाँ पर मुझे बाबा साहब की एक बात बहुत अच्छे तरीके से याद आ रही है। बाबा साहब अक्सर कहा करते थे कि मेरी जय जयकार करने से अच्छा है आप मेरे बताए हुए मार्ग पर चलो। और जिस दिन बहुजन समाज ने बाबा साहब के बताए हुए मार्ग पर चलना शुरू कर दिया तो ये सच्चाई है कि उस दिन पूरे भारत में नहीं बल्कि भारत की सीमाओं से निकलकर फिर से वो सुनहरा मौका आएगा जब पूरे विश्व से बुद्धं शरणं गच्छामि की गूंज हमें सुनाई देगी।